So hello guys my name is Goro and you are watching WrestlePanda So आज हम बात करने वाले WWE से जुड़ी काफी सारी मसालेदार अपडेट्स के बारे में जैसे कि Roman Reigns एंड Braun Strowman के Universal Championship के मैच में हुई एक बहुत बड़ी मिस्टेक Ronda Rouse एंड Becky Lynch के रिटर्ण को लेकर भी काफी बड़ी अपडेट है Fiend and Alex Sublist के New Opponent Porn होने वाले ये भी हो चुका है Reveal Raw Underground के Plans हो चुके है Cancel Biggie का होने वाला Character Change WWE Smackdown की Viewership भी हो चुके है Reveal एंड ये एक बार फिर से जा चुके हैं Down एंड साथ साथ बात करेंगे कल होने वाली Monday Night Raw के बारे में वीडियो होने वाले हो काफी इंटरस्टिंग आपको देखना वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन वाल को उन ताकि चैनल से जोड़ी सारी अपडेट जानने को मिलती रहें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के तो सबसे पहले स्टोरी यार यह ब्रेवाइट एलकसब लीस एंड रेट्रिविशन को लेकर सो रेट्रिविशन के मेंबर टीवार यानि की डॉमनिक डाजुकोविक ने एक ट्विट के है जिसमें लिखाता जिस पर दिफिंड ब्रेवाइट का रिपलाई आता है कि I am already dead मतलब की मैं तो पहले से मरा हुआ हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं कि वो एक गोश्ट का केरेक्टर प्ले कर रहे हैं जिस पर टीवार का रिपलाई आता है और वो ने एक फोटो पोस्ट की एक सब्लिटी यह एक स्टोई लान की सुरुवात है खेर यह तो मैं देखने को मिलेगा में फोलाई lah में टाई न strom कि यह देखना इंट्रेस्टिंग रहेगा कि आने वाले फीचर में इनके पाथ आपस में कोलाइड होते हैं या नहीं क्योंकि इस ट्वीटर वोर्ड से तो यही लगता है कि हमें दोनों के बीच फ्यूट बहुत जल्दी देखने को मिल सकती है एंट गाइस चलते हैं नेक्स्ट स्टोरी की तरफ जो की जुड़ी होई है बीगी से तो आपने देखा कि डव्लू डव्ली ने कैसे बीगी एंड न्यू डे को अलग कर दिया जिसके पीछा कारण था कि डव्लू डव्ली को बीगी को एक सिंगर रन देना था एंड बैक स्टेज से ख़बर आ रहे है कि डव्लू डव्ली बीगी को एक काफी बड़ा पुश देने वाली है एंड साथे साथ उनके करेक्टर में भी चेंज करने वाली है तो अब हमें बीगी देखने को मिलेंगे ऐसे सीरियस करेक्टर वैल डव्लू डव्ली के प्लैंस तो हैं कि डवीगी को एक मेगा पुश मिले लेकिन डव्लू डव्ली के ये प्लैंस कभी भी फूस हो सकते हैं एंड नेक्स्ट अपडेट आते है स्मैकडाउन की ओवरनाइट वीवर्शिप को लेकर जो की हो चुक है रिवील एंड इस अफते की वीवर्शिप के आल काफी बुरे हैं क्योकि ये वीवर्शिप गिर चुक है पिछली है अफते से 9% पिछली हफते इस स्मैकडाउन को वीवशिप मिल लिती 2.087 पाँ जो कि इस अफते 9% गिर चुक है और ये जा चुक है दो मिलियन से भी नीचे अगले साल एक्सपायर हो जाए हो सकता है कि उन्होंने अपना कॉंट्रेक्ट पहले से ही रिन्यू करवा लिया हूँ जिसके बाद रॉन्ड राउजी हमें देखनों का मिली डेवली पर्फॉर्मेंस सेंटर में ट्रेनिंग करती हूँ एंड डेवली जल्द ही रॉन्ड राउजी का रिटर्न करवा सकती है एंड रैसलिग न्यूट डोट कॉम की माने तो विजविक में रैसल महीना 37 में रॉन्ड राउजी वर्सिज बैकी लिंच का मैच कराना चाहते हैं बैके लिंजो की फिलाल प्रेगनेंट हैं एंड इस सबते वो नजर आई इस मैकडाउन के बैक स्टेज पर एंड एकस्पेक्टिड है कि दिसंबर या जनवरी के महीने में अपने बेवी को बर्थ देंगी एंड जिसके बाद उनका रिटर्णों का WWE में हैं एंड उनकी फ्यूड इस्टार्ट होगी रॉंड राउजी के साथ एंड इसी के साथ चलते हैं अपनी नेक्ट स्टोरी की तरफ जो कि जूड़ ही है रोम अरेज और ब्रोण स्ट्रोमन के यूनिवर्सल चेंपियंशिप के मैच को लेकर जो कि हुआ था इस मैकडाउन में जिसमें हमने देखा था कि रोम अरेज ने अपना न्यू फिनिशर लगाया और उस मैज में जीत हासिल की एंड हमने देखा कि ब्रोण स्ट्रोमन उसमें चोक हो गए थे उन्होंने टैप आउट नहीं किया था बट यहाँ पर बोच आता म माइकल कोल की तरफ से जिन्होंने डिकलेर किया कि स्ट्रोमन ने टैप ऑउट किया जिसके बाद ब्रोण स्ट्रोमन ने ट्वीट किया और और शोटाह माइकल कोल एंड रोमान रेंस पर और उन्होंने लिखा कि राइट counowe busting my ass in the gym to get better and मैं माइकल कोल को यह बताना चा थी उसके ओपर भी उन्होंने ट्वीट किया एंड रोमन रेंग्स ने CBS स्पोर्स को इंटर्विव देते हुए कहा कि कोई अब रो की बात नहीं करता वे बात करते हैं स्मैक डाउन की और ये सिर्फ मेरी वज़े से हो रहा है क्योंकि स्मैक डाउन को मैं लीड कर रहा हूँ एंड अगले चार पास साल में मैं एक मार्क बनाऊंगा जो की अंटचेबल होगा एंड अपना स्टेटेस एज ए होल ओफ फेम बनाऊंगा एंड मैं अपनी लेगेसी बनाऊंगा एंड मेरे फेमिली मेंबर समुझ पर प्राउड होंगे एंड कुछ ये कहना था रोमन रेंज का एंड ऐसा लगर आगी रोमन रेंज का ये जो हील वाला परसोना है ये काफी सालों तक चलने वाला है एंड दीरे धीरे रोमन रेंज के करक्टर की सारी पड़ते खुलने वाली है एंड अब बात कर लेते हैं कल होने वाली Monday Night Raw के बारे में जिसमें WWE ने पहले से काफी कुछ अभटाइज कर रखा है हैंड यहां पर हमें पता चल सकता है कि विफिंड और अलेक्सा ब्लीस का नेक्स्ट अपोनेंट को होने वाला है एंड एट्रिबिशन के साथ जो उनकी कानी चल रही है क्या उसका कोई सेंस बनता है एंड नेक्स्ट क्यों की अलायस का रिटर्न हुआ है तो आपको उनका कॉंसर्ट वाले सेग्मेंट देखने को मिल सकता है और पॉसिबली यहाँ पर जफार्डी अटैक कर सकते हैं अलायस के उपर आस्क का वर्चिस लाना का मैच भी होने वाला रोव ओने चैंपिंशिप के लिए है एंड रिजल्ट यहाँ पर काफी प्रेडिक्टेवल है आस्क का इजिली इस मैच में जीच जाएंगी एंड एक्सपेक्टिड यह भी है कि यहाँ पर कोई रिटर्न भी हो सकता है ब्रॉण इस्ट्रोमन वर्सिस कीथली का भी मैच हमें यहाँ देखने को मिलेगा एंड यह मेच या तो डिस्कौलिफिकेशन में एंड होगा और इसका अगर प्रोपर रिजर्ट निकला तो यहाँ जीच सकते हैं कीथली चोकि ब्रॉण इस्ट्रोमन अभी अभी रोमन रेज के सामने लड़कर आ रहे हैं एंड डव्ली डव्ली दिखा सकते हैं की ब्रॉण इस्ट्रोमन 100% फिट नहीं है तो यहाँ पर चांसेज हैं कीथली इस मैच को जीते हैं एंड डव्ली डव्ली इसमें यह भी अड़टाइस कर रही है की हमें रेंडी ओटन और डू मेकेंटर के भी टेंशन बढ़ती भी दिख सकती है एंड आपको पता है की रहली नस सेल से पहले डव्ली डव्ली इका यह आखरी रोका एपिसोड होने वाला और डव्ली डव्ली इसमें अपना पूरा दम लगाने वाली है तो शो को देखने में काफी मजाएगा वीडियो अगर यहां तक देखी लिया तो वीडियो को लाइक करना बिलकुल मत बूला चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को उन ताकि चैनल से जूठी सारी अपडेट जानने को मिलती रहें एंड मैं आपके लिए हमेशा ऐसी वीडियो लाता हूँ तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में